नमस्कार, मैं हूं पृथ्वीराज वर्मा और आप देख रहे हैं किसान टीवी। बात करते हैं आज उत्तर भारत के प्रसिद्ध मंदिर बाबा खेतरपाल का मंदिर। यह मंदिर हनुमानगढ़ जिले के रावतसर तहसील में स्थित है। बताया जाता है कि यह इस मंदिर की स्थापना 460 वर्ष पूर्व हुई थी। आइए जानते हैं इस मंदिर के बारे में विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से। उत्तर भारत का प्रसिद्ध स्थल बाबा खेतरपाल मंदिर हनुमानगढ़ जिले के रावतसर तहसील में बाबा खेतरपाल का मंदिर उत्तरी भारत का एकमात्र प्रसिद्ध मंदिर है। इसकी स्थापना लगभग 460 वर्ष पूर्व बताई जाती है। इसके बारे में कहा जाता है कि रावत राधोदास ने अहमदाबाद युद्ध के दौरान मिली खेतरपाल बाबा की मूर्ति की प्रतिष्ठा कर यह मंदिर बनवाया था। युद्ध के समय भीषण अकाल पड़ा था, अन्न जल के लिए हाहाकार मच गया था और शाही सेना भूख से और प्यास के कारण तड़पने लगी थी। राधोदास व उसके साथियों ने आत्महत्या करने की ठान ली थी। वे जंगल में जाकर अपने वक्ष में तलवार मारने के लिए तैयार हुए तो किसी ने उनका हाथ थाम लिया था। राधोदास ने देखा कि एक बालक जिसकी जटाएं तेल से लथपथ थी उन्हें आत्महत्या करने से रोक रहा था। वह बालक राधोदास को जंगल में दबी मूर्ति निकालने व उससे बंद तंबू में रखकर अन्न जल की मूर्ति कर मूर्ति करने की मन्नत मांगने को कहकर विलुप्त हो गया। बालक के बताए अनुसार जंगल में दबी भैरव की मूर्ति को खोदकर लाया गया, जो एक बंद तंबू में रखकर अन्न जल की मन्नत मांगकर लंगर का प्रबंध किया गया, जो अटूट चलता रहा। सेना के लिए भोजन की व्यवस्था चमत्कारिक ढंग से बंद तंबू में होने लगी। किंवदंत है कि यह आश्चर्य देखकर स्वयं अकबर महान भी चलकर आया था। राधोदास को वाह मेरे रावत कहकर शाबाशी दी। वह रावतसर की स्वतंत्र जागीर का पट्टा भी लिख कर दिया। उस मूर्ति को राधोदास युद्ध के बाद रावतसर ले आए। कहते हैं कि राधोदास अपने स्वागत सत्कार के चक्कर में मूर्ति को भूल गए और सर्वप्रथम गढ़ में स्वयं प्रवेश कर गए। इससे घोड़े पर लदी बाबा खेतरपाल भैरव की मूर्ति गढ़ से एक मील दूर ही कुपित हो गई। राधोदास को पता चला तो राधोदास ने खूब याचना की, परंतु मूर्ति टस से मस तक नहीं हुई और उसी स्थान पर स्थापित हो गई। यहाँ एक मंदिर बनवा दिया गया। इस मूर्ति ने राधोदास की जान व अकबर की शान बचाई थी, जो बाबा खेतरपाल कहलाती है। मूर्ति ने राधोदास को आदेश दिया कि जब तक प्रतिदिन भूखों को भोजन के लिए हिला, जिसको आवाज़ कहते हैं, आवाज़ देते रहोगे तुम्हारे घोड़ियाँ बनी रहेगी। यह परंपरा पंद्रह सौ चौरानवे से लेकर देश की स्वतंत्रता के बाद भी उन्नीस सौ चौपन तक चलती रही। वह भूखों को खींचड़ा मिलता रहा। आज भी बाबा खेतरपाल के दर्शन के लिए लोग दूर दूर से धोख लगाने के लिए आते हैं। माघ माह में पंद्रह दिनों तक का मेला भरता है और हर माह की चौदस को मेले जैसा माहौल रहता है। यहाँ बड़ी संख्या में लोग अपने बच्चों के झड़ूले उतरवाने तथा नव दंपति धोख लगाने के लिए आती है। खेत्रपाल जी के मंदिर में मनोकामना पूर्ण होने पर श्रद्धालु बकरा भी भेंट के रूप में चढ़ाते हैं, जिन्हें खुला छोड़ दिया जाता है और मंदिर के पास ही सुंदर धर्मशाला बनी हुई है। इसमें निःशुल्क ठहरने की व्यवस्था है। यहाँ का सूडा परिवार मंदिर में पूजा पाठ करता है। वह पूर्व सरपंच नारायण सिंह सूडा मंदिर की सार संभाल करते हैं। रावतसर के खेत्रपाल मंदिर का बहुत धार्मिक व ऐतिहासिक महत्व है।